तो आज इस वीडियो में हम जर्मन शेफर्ड या और किशी डॉग के लिए जंपिंग के बात करेंगे जैसा कि आपने इसके धमनेल से देखाई होगा इसमें जर्मन शेफर्ड है जो कूदरा है ये जर्मन शेफर्ड दोग जम्पिंग पैक्टिस में आपकी एक हल्प करेगा तो इसमें भी मैंने शुरू में श्लाइट बनाई है तो आम नेक्सलाइट देखते हैं कि उसमें हमने क्या दिखाया है जैसे कि इस लाइड में ये एक हैडल आएगी तो अब इस हैडल जो है मनि रुकावट तो इसको अगर डॉग को आप पार करने के लिए कहेंगे डॉग को खूदने के लिए कहेंगे तो क्या डॉग खूद जाएगा इसको इतनी आराम से एक बार कहने पर या दो तिन बार कहने पर तो हमने इसके लिए एक कुछ होचा था ये देखिए डॉग भी आ गया है और हम चाहते हैं कूद जाए मगर ये इसके पर से कूदेगा ने डारेक्ट आप जो इसको कूदने के लिए कहेंगे तो भूम के इदर दर चला जाएगा व कूदना एक मुश्किल रास्ता होगा उसके लिए भी और दूसरी साइड से महने हम दिखाए है आपको आप बार बार कुछिश करेंगे तो नहीं जाएगा ये साइड में सोके जाएगा अलाकि ये इसके उपर आगया से लग रहा है कूदेगा मगर वह कूदने नहीं है तो हमने इसको बनाः इसमें किया दिक्कत हो सकती है एक तो आपकी है थोड़ी उची होती है और दूसरा ये थोड़ी थोड़ी अलग होती राग क Excuse लिए देखिए जो डॉग जूंपिंग जो हैडल्स हैं हमने कुछ फोटो ली हैं जो कि हम आपको दिखाना चाते हैं देखिए जो यह फोटो है थोड़ी सी बलर है मगे इसमें आपको साफ सा समझना आएगा जो रैड कलर के जो स्टोपर्स लगाए हुए है जो हैडल्स की साइड में है वो डॉटो को इदर उदर जाने से रोपते हैं उसको पताएगी बीच में से कुदना सबसे आसान होगा तो बीच में से कूदगी आता है और इसकी हाइट भी बहुत ज़्यादा नहीं है इतना ही उच्छा रगे जितना डॉट कूछ सके दूसरी फोटो थोडी साफ है इसमें आप देख सकते हैं किस तरह से डॉट इसको पार कर रहा है वो साइड की जुबार है वो उची है और वो एक तरह से रुकावट है इसलिए डॉट उदर की साइड दिना जाके बीच में खुझने कूदना शुरू किया है थोड़ा बड़ो होने पर कर लेते हैं तो जैसे कि कोई भी एक चीज जो की चाहिए क्योंकि उसके बिना तो यह लोग बाहर कूदेंगे नहीं यह हमारी च्छत है रूफ तॉप है यह जोइंट है इसलिए मैंने इस चीज फेक दी और यह उसके पिछे पिछे कूद गई और यह वापस कूद गई आ गई तो अब यह इस दोली को पार करना ही है पड़ेगा इसको अगर इसको यह अपना खेलने के लिए लाना है तो ऐसी कोई जगे डूढ़े जहापे डॉक को इधरो पर जाने की जगे नहीं हो नीचे से निकलने अब यह सिंगल नीचे इट वाज दीवार है और छोटी दीवाल है तो यह कैसी रुकावट है आप ऐसी कहीं कोई बना सकें या फिर ऐसा जैसे की साइड में लगा के रोक सकें कि इसको उसके उपर से जाना पड़े तो आगर आप उसको इसके लिए इंकरेज करेंगी वह उ जरूर करेगा हाला कि इसमें थोड़ी सी टाइम और थोड़ी सी प्रैक्टिस लगेंगी हमने भी हमारी डॉप को कई बार ऐसा किया है तब्दा कि इसको थोड़ा आधत हुई है हम इसको ओपन में अभी वह कमांड इतनी सही से समझती नहीं है जंपिंग होगरा की अभी ए इसको आगे तजार रखेंगे तो इस वीडियो में इतना ही और हम अगली वीडियो आपको लेके आएंगे बहुत ही जल्द जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि हम जर्मन शेफर्ड के कोर्ट के लिए वीडियो लेके आएंगे तो यह मैंने पहले रिकॉर्ड कर इसलिए मैं इसी वीडियो को अपलोड कर रहा हूं और जर्मन शेफर के कोर्ट से लेटिड वीडियो हम आज या कल में ले आएंगे तो आप देखते रही है अमुशेफर चैनल क्योंकि हम कोशिश कर रहेंगे आपको कुछ नया बताने की कुछ नया देने की ताकि हमारे चैन कर सकते हैं क्यूंकि हम भी अब इसकी दिजए दिजए ट्रेनिंग वगरा शुरू करेंगे और आपको लगता है कि कई वार मैंने कहा कई तरएची वीडियो लाने के बारे में मैं नहीं ला पाया पाया कुछ कारण रहते हैं कई वार ऐसा कुछ नहीं है हम सारी बातें कूर भी करेंगे और आगे क्यूंकि हमें पोभी चैनल को आगे ले जाना ही है तो जुड़े रही है हमोशेफर चैनल के साथ और लेते रहे वीडियो का मज़ा और सिकते रहे कुछ डॉक के बारे में नई चीज़े हैं हम उमीद करते हैं कि आगे ने वाली वीडियो आपको पसंद साथ होगी थैंक यू एंड बाई मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लेकते रहे हैं मुशेफर चैनल को लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना ना बूलिएगा बाई